नमस्का मैं शॉलीनी और आप देख रहे हैं नेशन न्यूज आपकी अवाज आई बढ़ते हैं आज की बड़ी ख़बर की ओर पूरे टेस्ट से पहले न्यूजिलेंड हुआ कमजोर दिगज बल्लेवास बाहर भारत का काम होगा आसा न्यूजिलेंड ने सभी को हैरान करते हुए बेंगलूर में खेले गए पहले टेस्ट मैच में भारत को हरा दिया था ये न्यूजिलेंड की भारत में 36 सार बाद पहली टेस्ट जीत थी इस जीत से न्यूजिलेंड की टीम बेगत खुश थी और दूसरे टेस्ट मैस को लेकर आप मिश्वास से भरी लेकिर अचानक से उसको जटका लग गया टीम का स्टार बल्लेवास पूले में 24 अक्टूबर से शुरू हो रहे दूसरे टेस्ट मैस में नहीं खेल पायता ये बल्लेवास है कैन बिलियमसन अगर न्यूजिलेंड की टीम दूसरा मैच जीत लेती है तो फिर ये सिरीज भी उसके नाम हो जाएगी इससे अच्छा मौबा न्यूजिलेंड के पास नहीं होगा ये टीम पूरी तरह से दूसरे टेस्ट मैच को जीतने के लिए जान लगा देगी हाला कि स्टार बल्लेवास का ना होड़े से न्यूजिलेंड की टीम थोड़ी कमजोर जरूर हो गई है लेकिन बिलियमसन यू तो पहले टेस्ट मैच में भी नहीं खेले थे उन्हें ग्रोई में समस्या है और ये अभी तक कुई तरह से टीम नहीं होई है टीम के कोच गेरी स्टेड ने कहा है कि बिलियमसन सुधार तो कर रहे हैं लेकिन दूसरे मैच में खेल नहीं पाएगे स्टेड से उमीद चताई जाती है कि बिलियमसन में खेले जाने वाले तीस्टे टेस्ट मैच में वापसी भी करेगे State ने कहा है कि हम Ken Williamson को देख रहे हैं वैं सही दिशा में जा रहे हैं लेकिन वैं 100% फिट नहीं है आने वाले दिनों में हमें और सुधार की उमीद है उमीद है कि वैं तीसे टेस्ट मैच में में उपलब्द रहेगे हम उन्हें उत्रा समय देना चाहते हैं जिने ठीक होने के लिए चाहिए Williamson की गयर मोजुपि न्यूजिलेंड के लिए बहुत बड़ा जटका है पहले मैच में जीतने के बाद कीवी टीम के पास सिरीज अपने नाम करने का अच्छा मौका है और इसके लिए ज़रूरी है कि विलियम संग जैसा दिग्ड़ बल्नेवास खेले ICC World Test Championship के Final के लिहाज़े से New Zealand के लिए आगे के दोनों मैचर काफी एहम है 22 लिए टेस्ट जीत का ये टीम छटे से चौती नमबर पर आ गई है बाकी दो मैच अगर ये जीत जाती है तो Final के लिए इस दिदी में पहुँच सकती है अब तक के लिए बस इतना ही फिरोगी आपसे मुलाकात ऐसी ही खबरों के साथ अब तक लिए नमस्कार और देखते रहे है नेशन न्यूज आपकी अबास ऐसे ही लेटेस अब्डेट पाने के लिए माँ चैनल को सब्सक्राइब करें और तुरंट नोटिफिकेशन पाने के लिए बैल आगर प्रेस करना ना भूले यदि आप हमें फेस्बुक या इंस्टाग्राम के माद्दम से देख रहे हैं पेज को फॉलो जरू करें धन्यवाद